हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। बिना किसी देरी के इस वाले चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। हमने लास्ट चैप्टर में देखा था जो यान है ना, वो अपनी मॉम के पास बैठा होता है मतलब जांग की मॉम के पास। और वहाँ पर जैसे ही होता है, वो उसे कुछ मैजिक सा क्रिएचर बना कर देता है, जिसे देख के जो जांग का डैड है ना, वो गुस्सा हो जाता है और उसे लेके वो जो पेपर का मैजिक का क्रिएचर था, वो उसे फाड़ देता है। और तभी ना जो वैन है ना, वो बोलती है जांग के डैड को कि कुछ भी नहीं था, जो मैं थी ना वो काफ़ी बोर फील कर रही थी। तो यहाँ पर यान ने मेरी हेल्प की ताकि मैं बोर ना हूँ और मेरे कुछ मैजिक ट्रिक्स हैं ना वो यहाँ पर प्ले करने लगा ताकि मैं एंटरटेन हो सकूँ। तो यहाँ पर जियांग का डैड बोलता है, ठीक है, अभी बहुत ही लेट हो चुका है तो अभी हमें वापस जाना चाहिए और हाँ तुम्हें वापस जाके अच्छे से सोना चाहिए। तो यहाँ पर जो वैन है ना वो उसे बोलती है, ठीक है यान, बाय, गुड नाइट। और फिर वो बोलते हैं कि यान कल मॉम तुम्हारे लिए बहुत ही डिलीशियस सा फ़ूड बनाएँगे, ठीक है ना? तो उसकी बात सुन के यान उसे बोलता है, थैंक यू मॉम. तो यहाँ पर जैसे ही वो लोग चले जाते हैं ना तो उसका डैड फिर से उसे बोलता है कि वाइफ क्या सभी चीज़ें ठीक है? तो वो बोलती है कि हाँ हाँ सभी चीज़ें ठीक हैं। तभी हम देखते हैं यान को जो कि देख रहा होता है जांग को और उसे बोलते हैं, मैं आज रात ही चला जाऊँगा। तो यहाँ पर जांग उसे बोलते हैं, ठीक है, जो कुछ करना है करो। तभी फिर ना बोलता है यान कि बाय the way जो ये स्नो ट्री है ना वो छः महीने से तो हमारे लिए यहीं पर कॉर्नर पर पड़ा है और यहाँ पर ये अच्छा नहीं लग रहा है, तो तुम इसे खुद के बेडरूम में शिफ्ट कर लो। तो यहाँ पर जियांग उसे बोलता है ठीक है। तो वो यान वहाँ से जाने लगते हैं। जो जियांग है ना उसे देखते हैं और उसे बोलते हैं ठीक है, मैं तुम्हें एस्कॉर्ट करता हूँ वहाँ पर जाने के लिए और मैं अपने क्लोथ्स चेंज करके आता हूँ। तो यान उसे थैंक यू बोलता है। तो हम नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन देखते हैं। जो जियांग है वो वैसे ही बैठा होता है और अपने ब्रेकफास्ट कर रहा होता है। तभी उसे यहाँ पर जो बॉडीगार्ड रखा होता है जिस पे जिसने यान पर नज़र रखनी है, उसका मैसेज आता है और बोलता है कि मिस्टर जांग, जो मिस्टर यान है वो बहुत ही जल्दी सुबह सुबह एक माउंटेन पे चले गए और वो वहाँ पर बैठ रहे होते हैं और उसके पिक्चर्स वगैरह सेंड कर देता है वो। तो यहाँ पर जांग उसे लिखता है कि हाँ उसे अच्छे से फॉलो करो और देखो कि वो क्या कर रहा है। तभी थोड़े टाइम बाद का सीन देखते हैं हम, वो अभी तक चाय पी रहा होता है। तभी यान की बहुत सारी पिक्चर्स वहाँ पर आती हैं और उसका बॉडीगार्ड उससे बोलता है कि मिस्टर यान ट्री को बहुत ही ज़्यादा देर से घूर रहा होता है, वो इसने बीस से भी ज़्यादा ट्रीज़ को इस तरह से घूरा है और अगर किसी को नहीं पता लगा तो कोई भी ऐसा सोचेगा कि वो उस ट्री से मैरिज करने वाला है, क्योंकि वो इतनी घूर रहा होता है ना उसे कि कोई भी बता सकता है ऐसा है। तो यहाँ पर आगे वो बोलते हैं कि इसके अलावा मिस्टर यान सॉइल को डिग अप कर रहे थे और वो उसकी वीडियो बना के उसे सेंड कर देते हैं और हम देखते हैं उसे फिर से यहाँ पर कुछ कॉइन सा मिल जाता है और आगे बॉडीगार्ड बताता है इसके अलावा वो यहाँ पर जेड शॉप पर चला गया और किसी को बोला उस स्टोन को पॉलिश करने के लिए और बीट्स में कन्वर्ट करने के लिए। तभी वो आगे बोलता है कि उसके अलावा उसने दो स्ट्रिंग्स भी लिए थे और उसने 500 जवान के स्ट्रिंग को 230 में कन्वर्ट करवा लिया मतलब बार्गेनिंग करके 230 का ले लिया और वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव था। तो आगे ना जो जांग है वो सोचता है ये अभी क्या करने वाला है। तभी उसे यहाँ पर कॉल आती है यान के, जो कि बोलता है कि मैं तुम्हारे ऑफिस में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जाता है जांग और उससे गुस्से में बोलता है हाँ बोलो तुम्हें क्या ज़रूरत है, क्या चाहिए तुम्हें अब। तो यहाँ पर यान उसे बोलता है ये गिफ्ट है तुम्हारी मॉम के लिए और वो देखता है उस गिफ्ट वही होता है जो उसने मतलब जो कॉइन वगैरह ढूंढे होते हैं और वो स्ट्रिंग। तो यहाँ पर हम देखते हैं यान को जो कि काँप रहा होता है और यहाँ पर जांग को देखते हैं जो कि सोचते हैं कि क्या ये तो वही चीप ब्रेसलेट है जिसने ये बार्गेनिंग करके स्टो, स्टोर से लिया था और ये स्टोन। और फिर वो बोलता है कि तुम सच में चाहते हो मैं मेरी मॉम को ऐसी चीज़ वेयर करने के लिए कहूँ। तो यान कहता है कि ये ब्रेसलेट, और तभी वो वहाँ पर बेहोश होने सा लगता है। तो उसकी हालत ऐसी देखता है जांग भी और उसे बोलता है कि ऐसा लगता है ये बहुत ही अनकंफर्टेबल लग रहा है। तो यहाँ पर यान उससे बोलता है कि जिंगशाओ जो ये ब्रेसलेट है ना वो किसी और इंटेंशन नहीं दे रहा हूँ मैं। तो जांग उसे देखने लगता है। तो यहाँ पर उसे बोलता है कि यान अगर एक दिन मैंने अपना पूरा स्टेटस वेल्थ सभी चीज़ें खो दी तो क्या तुम तब भी इतने ज़्यादा अटेंटिव रहोगे। तो यहाँ पर यान साफ उसे बोल देता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं रहूँगा। और आगे बोलता है वैसे भी ऐसे ही डबल ब्लेसिंग कभी भी नहीं होती, मतलब ऐसी चीज़ें नहीं होने वाली हैं। तो यहाँ पर जांग गुस्सा करता है कि वो उसे छोड़ के चला जाएगा अगर उसके पास पैसा नहीं हुआ तो। तो यहाँ पर जो जांग है वो सोचता है कि एक बार मैंने बिलीव किया था और मैं तुम्हें मैंने तुम्हें प्रोटेक्ट किया था एज अ ब्रदर और मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करता था। और यहाँ पर यान उसे देखते है और सोचता है कि क्या ये गुस्सा है। तो यहाँ आगे सोचता है कि लेकिन तुमने यूज़ किया मेरी मदर का ताकि तुम जांग फैमिली में मैरिज कर सको और इनफैक्ट उस बात के लिए मैं और मेरे फादर तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेंगे। तो यहाँ पर यान जाने से पहले उसे बोलता है कि तुम्हारी जो मदर है वो प्रेग्नेंट है और ये जो आइटम है ना वो इंश्योर करेगा उसकी और उसके बच्चे के चाइल्ड को लेकर, तो इसे कभी भी ऑफ मत, मतलब इसे निकालना कभी भी मत, बस बाथिंग के लिए ही निकालना। तो आगे ना जांग उसे बोलता है कि तुमने क्या कहा। तो यान उसे बोलता है गुड बाय। और हम जांग विला का सीन देखते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं जांग के डैड और मॉम को। जांग का डैड काफ़ी हैप्पी होता है और उससे बोलता है कि डियर वाइफ बी केयरफुल। तभी वैन उसे बोलता है कि तुम तो ऐसा कर रहे हो जैसे मैं पहली बार मदर बनी हूँ और इतना ज़्यादा नर्वस मत हो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो हम देखते हैं जांग को जो कि उन्हें देख रहा होता है और सोचता है कि यान के वर्ड्स एक्चुअली में ट्रू थे और आगे बोलता है उसके कारण ही यहाँ पर बहुत सी सारी जो चीज़ें हैं वो चेंज हुई हैं और सोचता है कि अगर मैं सोचूं तो वो भी पास्ट में काफ़ी चेंज हो चुका है, वो पहले जैसा शार्प और कनिंग नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ टॉकिंग भी नहीं करता है और मुझे लगता है उसने मेरी हेल्प भी काफ़ी टाइम में की है और इस टाइम उसके कारण ही हमें पता चला मदर की सिचुएशन के बारे में।
तो जांग उसे बोलता है, मॉम, और आगे वो ब्रेसलेट दे देता है उसे कि यान ने दिया है। तो वैन बोलते हैं कि क्या सच में उसे कितने ट्रबल में जाना पड़ा होगा। तो फिर वो बोलती है, हस्बैंड ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है है ना? तो यहाँ पर जो उसका फादर है वो देखता है जांग को और वो पूछना चाहता है कि क्या ये सेफ़ है? तो जांग उसे इशारा कर देता है। तो यहाँ पर वो भी उसे लेने के लिए बोल देता है। तो आगे जांग बोलता है, मॉम ये ब्रेसलेट उसने टेंपल से लिया तो इसे उतारना मत, सिर्फ नहाने के वक्त ही उतारना। तो वैन उसे बोलता है, थैंक यू यान, और उसे भी बोल देना मेरी हेल्प के लिए थैंक यू. तो यहाँ पर हम देखते हैं वो सभी लोग बैठे होते हैं मीटिंग के अंदर और यहाँ पर वो कुछ डिस्कशन कर रहे होते हैं। तभी जो जांग है ना उसे अपने बॉडीगार्ड का मैसेज आता है जो कि बोलता है कि अभी वो क्या कर रहा है यान। तभी हम देखते हैं जो यान का बॉडीगार्ड है ना, मतलब वो बोलता है कि मिस्टर यान अभी अभी सिमेट्री में अकेले गए थे। आगे बोलता है बॉडीगार्ड के मिस्टर यान ने किसी स्ट्रेंजर को हग किया और हम देखते हैं उन दोनों की फ़ोटो भी भेज देता है वो यहाँ पर जो जांग के पास, और जांग ये देख के काफ़ी गुस्सा हो जाता है। तो अभी हम नेक्स्ट चैप्टर में देखते हैं जो जान है ना वो प्रीवियस नाइट में क्या कर रहा था। तो यान अपने होम में होता है और फिर उसे जब पता चलता है कि जो वैन है ना वो प्रेग्नेंट है, वो आगे बोलता है कि वो बहुत ही ज़्यादा कामिसिटी है और उसके जो मिसकैरेज होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। और आगे वो बोलता है वो बहुत ही ज़्यादा काइंड पर्सन है अपनी तीन लाइफ टाइम से। तो मास्टर ने हमें कहा था कि हम Cultivator को अपने लिए नहीं जीना चाहिए बल्कि ऐसे लोगों के लिए जीना चाहिए जो लोग इतनी हेल्प करते हैं और हमेशा ही अच्छे से अपनी लाइफ को स्पेंड करते हैं और हमें उनके पीस और जॉय का ध्यान रखना चाहिए। और वो आगे बोलता है वो ब्रेसलेट काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस है क्योंकि उसमें मेरी स्पिरिचुअल पावर भी है जो कि उसे प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी होगी। तो हम नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन देखते हैं। जो यान होता है ना वो वहाँ पर कल्टीवेट कर रहा होता है, तभी जिन उसके पास जाता है और उससे बोलता है, सर तुमने मुझे प्रॉमिस किया था कि तुम मुझे किसी को देखने दोगे अगर मैं किसी को देखना चाहूँगा तो। तो यहाँ पर यान उससे बोलता है कि क्या मेमोरियल डे आज है तुम्हारा? तो वो बोलता है यस। और हम देखते हैं वो यान उससे बोलता है ठीक है मेरे साथ जाओ। और हम देखते हैं सिमेट्री का सीन, वहाँ पर एक लड़का खड़ा होता है और यहाँ पर पीछे से यान भी आता है और उसके साथ जिन भी होता है। तो यहाँ पर यान उससे बोलता है कि वो पर्सन वो यहाँ पर है, उसका ऑब्वियसली तुम्हारे साथ कोई कनेक्शन है, क्या तुम उसे देखना चाहते हो? तो जिन उसे बोलता है हाँ। तो यहाँ पर जो यान है उससे बोलता है तुम्हारी रिलेशनशिप क्या थी? तो जिन थोड़ा सा साइड पे फेस करता है और उससे बोलता है हम सिर्फ फ्रेंड्स थे। तभी जो यान है वो आगे बढ़ते हैं और देखता है वहाँ पर क्या लिखा होता है। वहाँ पर जो वो उसे पता चलता है जो लड़का वहाँ पर खड़ा होता है वो इसका हस्बैंड है। तो यहाँ पर जिन भी शॉक हो जाता है, हस्बैंड ये कैसे पॉसिबल है? तो आगे हम देखते हैं जो यान है वहाँ पर फ्लावर्स को रखता है। तो फिर वो लड़का उससे बोलता है तुम कौन हो? तो फिर यान बोलता है मैं उसका हाई स्कूल का क्लासमेट था और मैं यहाँ पर इनकी को सी करने के लिए आया हूँ, मतलब देखने के लिए आया हूँ। और आगे बोलता है कि तुम कौन हो, तुम भी क्या वहाँ उसे देखने के लिए आए हो?
तो वो लड़का उसे बोलता है, हेलो, मेरा नाम गुजी जिन है और मैं यहाँ यिन का हस्बैंड हूँ। और आगे बोलता है जो यान कि मुझे नहीं पता था कि वो मैरिज था मतलब पहले उसकी मैरिज हो चुकी थी। तो यहाँ पर जिन को देखते हैं जिसकी आंखों में आंसू आ रहे होते हैं और जहाँ पर जो गुची चिन है वो बोलता है उसकी मैरिज करना, उसके साथ मैरिज करना मेरा खुद का डिसीजन था। तो यहाँ पर जिन चलाता है, मैं ऑलरेडी डेड हो चुका हूँ, तो मेरे साथ मैरिज करके तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा, तो तुम्हें बातें करने की क्या ही ज़रूरत है, क्या तुम्हें अपनी लाइफ की बिल्कुल भी चिंता नहीं है? लेकिन ऑब्वियसली गुची चिन को उसकी वॉइस नहीं सुनाई देती और ना ही उसे दिखाई देता है। तभी यहाँ पर यान भी उससे बोलता है कि लेकिन वो तो डेड हो चुका है। तो गुची चिन उससे बोलता है मुझे पता है, लेकिन मैं स्टिल उससे बहुत ही प्यार करता हूँ और अगर वो ज़िंदा होता तो शायद मैं ऐसा नहीं कर पाता, शायद मेरे पास ये चांस नहीं होता। तो यहाँ पर जिन उसे बोलता है मैं इतना ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ, मैं ये सारी चीज़ें डिज़र्व नहीं करता, मैं नहीं चाहता कि तुम ऐसा कुछ करो, मैं चाहता हूँ तुम अपनी लाइफ अच्छे से जियो। तभी यान उससे बोलता है तो क्या तुम दोनों एक दूसरे को देखना चाहते हो? तो ये बात सुन के जिन और वो लड़का ही उसे देखते हैं और वो लड़का बोलता है कि क्या क्या तुम सच में ऐसा कर सकते हो, क्या मैं सच में उसे देख सकता हूँ? तो यान उसे बोलता है हाँ, लेकिन क्या अगर इससे तुम्हारी लाइफ स्पेन कम होगी तो क्या तुम तब भी उसे देखना चाहोगे? तो गुची जिन उसे बोलता है मुझे बिल्कुल केयर नहीं है, मैं बस उसे देखना चाहता हूँ। तो जिन उसे बोलता है कि नहीं नहीं ऐसा मत करो। तो यान ना यहाँ पर उसे एक ड्रॉप्स ही देता है, आई ड्रॉप्स ही, और उसे बोलता है कि तुम ना इसे लो और अपने आईलिड्स में डाल लो। तभी जिन उसे मना भी करता है कि सर ऐसा मत करो, लेकिन गुची चिन ना वहाँ पर अपनी आइज़ में डाल लेता है। तो जिन उसके पास जाता है कि स्टॉप इट, मैं इतना वर्थ नहीं हूँ कि तुम ऐसा करो मेरे लिए, क्या तुम क्रेज़ी हो गए हो? लेकिन गुची चिन को कुछ भी सुनाई नहीं देता। तो आगे यान उसे बोलता है अभी तुम थोड़ी देर बाद ओपन करना अपनी आइज़ को। तो यहाँ पर हम ना जो देखते हैं जो जिन है उसे बोलता है गुची चिन। तो अभी देखते हैं जो जैसे ही गुची चिन अपनी आइज़ को ओपन करता है उसे देखने लगता है जिन को और उसकी वॉइस भी, और वो बोलता है कि जिन क्या तुम ये सच में हो? और फिर वो बोलता है कि आज मैंने तुम्हें देख ही लिया। तभी हम देखते हैं जो यान है ना वो जिन को पकड़ता है और उसे अपनी बॉडी के अंदर डाल लेता है। तो ये देख के जो लड़का है वो शॉक हो जाता है। अभी बोलता है यान के जाओ उससे बात करो, और हम देखते हैं वो दोनों उससे एक दूसरे को हग करते हैं, क्योंकि अभी जो लड़का होता है ना वो यान की बॉडी में होता है। तो यही फ़ोटो जो बॉडीगार्ड है उसने क्लिक की थी और जहाँ पर जांग को भेजी होती है। तो यहाँ पर इसके साथ हमारा चैप्टर फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे कि जांग क्या करता है। वैसे अभी तो उसका कोई मतलब नहीं बनता ऐसे जेलस फील करने का, क्योंकि वो ऑलरेडी डिवोर्स हो चुके हैं। चाहे हमारा जान किसी के साथ भी जाए, लेकिन अभी उसे फ़र्क पड़ता है और उसकी फीलिंग्स उसके लिए जागने लगी हैं। तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि क्या होता है और स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो बने रहिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। बाय।